September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? tarot lovers 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। गाइस गाइस इंसान का दिमाग हर वक्त, हर पल, हर घड़ी चलता रहता है। यहाँ तक कि जब इंसान सोता है उस वक्त भी इंसान का दिमाग काम कर रहा होता है, सपने आ रहे होते हैं, बहुत सारी चीज़ों के बारे में जो है हमारा दिमाग हर वक्त थिंकिंग कर रहा होता है। और ऐसे पल में अगर कोई इंसान अकेला हो तो वो क्या सोच रहा होता है? जी हाँ, आज इस अकेलेपन की जो थॉट होती है, जो थिंकिंग होती है, उसी पर मैं रीडिंग कर रही हूँ। जब आपके पर्सन अकेले होते हैं, बिल्कुल तन्हा होते हैं, लोनली होते हैं, उनके इर्द गिर्द उनके आसपास कोई नहीं होता, तो ये व्यक्ति क्या सोच रहा होता है? जी हाँ, डेफिनेटली आपके ही बारे में मैं जानना चाहूँगी कि वो आपको लेकर क्या सोच रहे होते हैं। क्या उन्हें अपनी किसी गलती के बारे में रिग्रेट हो रहा होता है, या उन्हें अपने रिश्ते की फिक्र होती है, या वो आपके बारे में सोच रहे होते हैं? तो वो ये तमाम चीज़ें, या फिर अपनी कुछ सिचुएशन, अपनी प्रॉब्लम्स, लाइफ की परेशानियाँ, उसके बारे में सोच रहे होते हैं। तो मेन जो आज का हमारा फोकस होगा वो आपको लेकर होगा कि हज़ारों लाखों थिंकिंग के बीच में आपके लिए ये व्यक्ति जब अकेला होता है तो क्या सोचता है या क्या सोच रहा है। तो चलिए आज इसी पर हमारी बेहतरीन कलेक्टिव रीडिंग मैं कर रही हूँ। I hope आप सभी अच्छे हो, स्वस्थ हो और आपका मेंटल स्टेट, आपका जो माइंड है वो ठीक है। अगर ठीक नहीं है तो ठीक रखिएगा, इस पॉजिटिव रहिए, दुआएं प्रेयर्स कीजिए। और अब चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी कलेक्टिव रीडिंग। और ये general reading है तो हो सकता है कि सभी के साथ ये जो है चीज़ें मैच ना हो। तो tarot से ही स्टार्ट करेंगे कि अकेले में आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोचते हैं। ये वो समय है, ये वो पल होगा जब इन्हें कोई डिस्टर्ब नहीं करता, you know, क्योंकि इंसान के इर्द गिर्द अगर कोई होगा तो उसका माइंड अपने आप ही डाइवर्ट हो जाएगा, है ना। पर जब वो अकेला होता है, उस पल की सोच को हमें पकड़ना है, कैच करना है। ओ my God, तो पहला ही जो थॉट है, इनकी जो पहली सोच है, जब ये व्यक्ति अकेला होता है तो देखिए ये किसे याद करता है और क्यों याद करता है, वजह क्या है याद करने के पीछे। एम्प्रेस की एनर्जी जो आपकी एनर्जी होती है, ये पहला कार्ड निकल कर आया है। First energy, first thinking, first thought में आप हो। इस बात पर ध्यान दीजिए कि इनका जो सोच होता है उसमें पहली तस्वीर आपकी आती है, पहला चेहरा आपका उभर कर आता है, पहला ये आपको सोचता है, फिर बाकी दूसरी चीज़ों के बारे में सोचता है। तो वाह, this is great.
फिर से आपकी ही दूसरी एनर्जी आई है। मतलब आपको देखने का और आपको याद करने का जो इनका तरीका है वो बहुत अलग अलग है, डिफरेंट तरीके से ये आपको याद कर रहा है। क्या है वो तरीका और किस वजह से ये आपको याद कर रहा है, आपको मैं डिटेल में बताऊंगी। पहले कार्ड्स हम निकाल ले। एट ऑफ कप्स भी आ गया, सिक्स ऑफ सोर्ड्स आ गया, टेम्परेंस आया है, यूनिवर्स अकेले में ये व्यक्ति क्या सोच रहा है, डिटेल में हमें इनकी एनर्जीज दिखाइए universe. Justice, major arcana, magician, angel का card, seven of pentacles, fool, ace of wands. तो चलिए गाइस, साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। आज मेजर अरकाना से दो बड़े कार्ड्स हमें मिले हैं, एनर्जीज हमें मिली है। पहला जो कार्ड है वो है सेजिटेरियस और दूसरा जो कार्ड आया है वो है लिब्रा की एनर्जी। इसके अलावा हमारे पास एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, water sign Cancer, Scorpio, Pisces, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, earth sign Taurus, Virgo, Capricorn, वृषभ, कन्या, मकर राशि, साथ ही साथ फायर साइन भी है लियो, सेजिटेरियस, एरिस, सिंह, धनु और मेष राशि। तो इस इंसान के अकेलेपन के उस समय को, उस पल को हम जो है अब देखने की कोशिश करते हैं कि पहले ये क्या सोचता है, सबसे पहले इसे किस चीज़ की याद आती है, कौन सी वो चीज़ें हैं जो इसे परेशान करती है, इस इस व्यक्ति को तड़पाती है या तकलीफ़ देती है, या कौन सी चीज़ें हैं जो इस व्यक्ति को खुश करती है। ये सारी चीज़ें मुझे आपको आज बतानी है। तो देख लीजिए गाइज, ऐसा लग रहा है कि ये व्यक्ति सच में वाकई में बहुत अकेला है, है ना। रीडिंग में मैंने टॉपिक लिया है कि अकेले में ये क्या महसूस करता है या क्या सोचता है। तो आप देख लीजिए टेम्परेंस यहाँ पर जो कार्ड आया है, ये एक वाकई में ये अपने आप में एक अकेलेपन की ही एनर्जी होती है। एक ऐसा गहरा इनकी ज़िंदगी में एक ऐसा गहरा अंधेरा अभी चल रहा है जिस अंधेरे से ये व्यक्ति निकल नहीं पा रहा। ये व्यक्ति अपने आप को बहुत दुखी भी महसूस करता है। ये व्यक्ति अपने जीवन से इनको ऐसा लगता है कि you know वो यादें मिट नहीं पा रही है, वो दर्द ख़त्म नहीं हो पा रहा है, वो तकलीफ़ें ख़त्म होने का नाम नहीं ले पा रही है। एक अंदर जो है बहुत ही ज़्यादा विचलित करने वाली, you know कि बेचैनी बहुत ज़्यादा है, विचलित बहुत ज़्यादा ये व्यक्ति होता है। ये व्यक्ति अपने इमोशंस को, अपनी भावनाओं को, अपने दर्द को जो है काबू नहीं पा रहा। तो इस तरीके का एक अकेलापन, भले ही देखने में ये व्यक्ति चाहे अकेला बैठा हो, चाहे अकेला ना हो, चाहे ये लोगों के सामने बैठा हुआ है, परिवार के सामने बैठा हुआ है, एक ही कमरे में बहुत सारे लोगों के बीच में बैठा हुआ है, चाहे ये काम कर रहा है, देखने में भले ही ये व्यक्ति दूसरों के साथ दिखे, पर इनके अंदर जो है एक ऐसा स्पेस है, मन का जो एक एरिया है इतना खाली है जहाँ पर कुछ भी नज़र नहीं आता। ये व्यक्ति हमेशा अपने आप को लोनली ही फील करता है, एलोन फील करता है, जुदा महसूस करता है, दुनिया से कटा हुआ महसूस करता है, अपने आप को आइसोलेटेड ये व्यक्ति महसूस करता है कि सभी तो है मेरे आसपास, कहने को बहुत सारे रिश्ते हैं, कहने को बहुत सारे नाते हैं, कहने को बहुत सारे दोस्त हैं, पर फिर भी जो है मैं अकेला हूँ। तो ये व्यक्ति तो खुद अंदर से अकेला है गाइज। इसके अकेलेपन की रीडिंग मैं आपको क्या दूँ, है ना, क्योंकि हर पल तो मैं देख रही हूँ कि चाहे वो भीड़ में हो, चाहे वो अकेले बंद कमरे के अंदर हो, इसका तो वही हाल है, अकेला ही ये व्यक्ति हर जगह पर होता है। तो एक बहुत ही जो है, मैं अगर आपसे कहूँ तो एक समय इनका जो अभी चल रहा है बहुत ही रिग्रेट वाला चल रहा है, बहुत ही पछतावे वाला समय यहाँ पर चलता हुआ नजर आया है। और इस अकेलेपन में ये व्यक्ति किसे याद कर रहा है, किसके बारे में सोच रहा है, किसकी ख्वाहिशें कर रहा है। तो जैसा कि मैंने आपसे कह दिया कि शुरुआत में ही वो कार्ड आया जिसकी मुझे इच्छा तो बहुत थी, मैं चाहती थी कि इसके दिमाग में मुझे आप दिख जाओ, आपकी तस्वीर नज़र आ जाए, आपके ख्याल इनके दिमाग में मुझे नज़र आ जाए, इनके मन में मुझे नज़र आ जाए आप, है ना, वही मैं कल्पना कर रही थी। और देखो एक नहीं है ना, यहाँ पर तो दो दो कार्ड्स आपको दिखाते हैं, यानी कि पहली तस्वीर, पहला सोच, है ना, पहला नाम, इनको इनके दिमाग में जो भी आता है, इनकी सोच में जो भी आती है वो आपकी होती है, आपके अलावा कोई भी यहाँ पर नहीं है गाइज। देख लीजिए यहाँ पर एम्प्रेस का कार्ड आया है जो ये बताता है ये व्यक्ति अकेले में ये सोचता है कि काश मैं इसे जो है अपना बना पाता, काश ये व्यक्ति हमेशा के लिए मेरा हो जाता, क्योंकि ये एम्प्रेस की एनर्जी जो होती है एक उस शख्स की एनर्जी होती है जो सब जिसने सबसे ज़्यादा इस इंसान का ख्याल रखा है, यानी कि आपके पर्सन का सबसे ज़्यादा ख्याल आपने रखा है। समझ गए। ये जब भी आपके आपके बारे में सोचेंगे तो इनके इमेजिनेशन में आपका जो कद है वो हमेशा ऊंचा ही है। ये व्यक्ति ऐसा सोचता है कि मेरी जो है हर प्रॉब्लम को आपने जो है हमेशा मेरे प्रॉब्लम का जो है आपने साथ दिया है, हमेशा जो है मुझे मुश्किलों से निकाला है, हमेशा आपने जो है मेरे अच्छाई के बारे में, मेरी भलाई के बारे में, मेरे ग्रोथ के बारे में, मेरे सक्सेस के बारे में ही आपने हमेशा सोचा है, मेरा ध्यान रखा है आपने। जो एक हमेशा क्या कौन करता है, एक माँ ही है हमारे रिश्ते में जो अपने बच्चे का इतना ख्याल रखती है, चाहे इन्हें दुख आ जाए, इन्हें तकलीफ आ जाए, चाहे इनका इनका पेट खुद का भूखा हो, अपने बच्चे के बारे में कभी बुरा नहीं चाहती एक माँ। तो आपका जो दर्जा है, आपकी जो हैसियत है इस इंसान के मन में, है ना, क्योंकि एक पत्नी में ही एक इंसान या फिर एक पति में ही एक इंसान अपने सारे रिश्ते को देख लेता है। तो ये व्यक्ति भी वो है जो आपको जो है अपनी माँ के जगह पर जो है तुलना करता है और ये कहता है कि तुमने ऐसे ही तो कुछ सहा नहीं है, तुमने मुझसे बहुत प्यार किया है और इसी वजह से तुमने जो है मेरी हर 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 जगह पर, हर तकलीफ़ में जो है तुमने मेरा साथ दिया है और तुमने बहुत कुछ सहा है इस रिश्ते में। तो ये पहले पहले जो है आपको जब इमेजिन करता है, सोचता है, तो आपको एक धरती की तरह ही सोचता है जो हर दुखों को, हर तकलीफ़ों को, हर बोझ को सह लेती है। और इसने भी आपको ऐसा ही महसूस किया है कि तुमने मेरे लिए सब कुछ सहा है, सब कुछ सेक्रीफाइस किया है और इसके बाद भी जो है तुमने कभी चू तक नहीं की, तुमने कभी जो है मेरे साथ आकर कंप्लेन नहीं की, मेरे साथ आकर तुमने कभी कोई डिमांड नहीं की। तो इस तरीके से आपका जो दर्जा है, आपका कद जो है एक माँ की जगह पर रखकर ही अपने जीवन साथी को देख रहा है। दूसरा कार्ड तो जीवन साथी का ही निकल कर आया है। और ये एक बात मैं आपको और बता दूं, एम्प्रेस जैसा कि मैंने कहा डेस्टिनी का कार्ड होता है, वाइफ हस्बैंड का कार्ड होता है। अगर यहाँ पर एम्परर की एनर्जी आ जाती तो कपल की एनर्जी हो जाती। पर देखो ये व्यक्ति अभी भी आपको, भले ही आपके साथ एक ही फ्रेम में नहीं है, एक ही पिक्चर में नहीं है, भले ही अभी आपके साथ एक ही स्टोरी में नहीं है ये व्यक्ति, फिर भी जो है ये व्यक्ति आपको अपना भाग्य मानता है और आपके भाग्य से जुड़ने की चाहत रखता है। नाइन ऑफ पेंटिकल्स की जो एनर्जी आई है वो बताती है कि इस व्यक्ति के मन में एक बहुत बड़ी इच्छा है, ख्वाहिश है और ये व्यक्ति बिल्कुल आप में इतना ज़्यादा डिपेंड है। कहते हैं ना कि हर इंसान को अपना पार्टनर चुनने का अधिकार होता है, है ना। वो चाहता है कि मैं अपना जीवन साथी खुद चुनूं, पर शायद इस व्यक्ति के ऊपर या इस व्यक्ति के अंदर वो अपना पार्टनर चुनने का ताकत नहीं था या ये आपको अपना पार्टनर बना नहीं सका। जो भी हो, पर इंसान की विश तो विश होती है, इंसान का सपना तो सपना होता है। कहते हैं ना कि मेरे मेरे सपनों का राजकुमार ऐसा हो, मेरी सपनों की राजकुमारी ऐसी हो, मेरी शादी हो तो ऐसे व्यक्ति से हो, इस तरीके का हाइट हो, इस तरीके का लुकिंग लुक वाइज ऐसा हो, है ना, इसका कलर ऐसा हो, स्किन का कलर ऐसा हो, इस तरीके का नेचर हो। तो हर इंसान का अपना एक पार्टनर को लेकर एक सपना होता है। तो देखो आपके पार्टनर भी जो है यहाँ पर आपको लेकर यही सपना देखते हैं कि ये काश मेरा होता, और क्योंकि इसमें कंप्लेन करने की कोई जगह नहीं है। इस इंसान में जो है आ, मुझे गलतियां निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये अपने आप में ही जो है एक अच्छा लाइफ पार्टनर बनने की सारी खूबी रखता है। तो आप में इसे वो लाइफ पार्टनर भी नज़र आता है। तो देखो इनकी जो ख्वाहिशें है आपको लेकर कैसी है। एक तो ये आपको अपने भाग्य से जोड़ता, जोड़ना चाहता है और चाहता है कि आप, आप जैसा सहनशील व्यक्ति इसे कभी दूसरा मिल नहीं सकता, क्योंकि आप वो हो जो इनका हमेशा अच्छा चाहते हो, इनका हमेशा लाइफ में जो है सक्सेस, आप सक्सेसफुल होता हुआ आपने इनको देखने की चाहत रखी है। तो दूसरा जो है आप में वो हर गुण देखता है जो एक जीवन साथी में हर इंसान को, हर इंसान जो है ढूंढता है। तो इसी भी जो है आप में अपना वो लाइफ पार्टनर नजर आता है। और ये बहुत ज़्यादा जो है पहले ही, पहले ही थॉट में जो है मुझे आप नज़र आ गए हो कि आपके बाद ही जो है ये दूसरी चीज़ों के बारे में सोचता है। पहले तो ये आपको कैसे अपना बनाए, कैसे आपको अपनी लाइफ में जो है हमेशा के लिए लेकर आए, कैसा क्या करे कि आपका और इनका डेस्टिनी एक साथ जुड़ जाए, भाग्य एक साथ जुड़ जाए, क्योंकि आपसे परफेक्ट शायद इस व्यक्ति के लिए दूसरा कोई इस दुनिया में बनाया नहीं गया है, इस व्यक्ति को ऐसा लगता है। और पता नहीं कि ये व्यक्ति आपको इतना ज़्यादा अप्रिशिएट करता है, आपको इतना पसंद भी करता है, फिर भी ऐसा क्या हो गया कि ये रिलेशनशिप जो है रुका हुआ आज नज़र आया है। क्योंकि इस व्यक्ति की इच्छा मुझे नहीं नज़र आ रही कि कहीं और जाने की है। ये व्यक्ति भटकना नहीं चाहता, ये व्यक्ति किसी और का होना भी नहीं चाहता, और साथ ही साथ ये व्यक्ति आपको भी जो है नहीं चाहता कि आप भी आ, किसी और के लाइफ में चले जाओ। इतना अच्छा पार्टनर ये खोना नहीं चाहता, इतना सहनशील व्यक्ति ये इंसान खोना नहीं चाहता, आपको ही जो है अपना जीवन में ये व्यक्ति लेकर आना चाहता है। पर फिर भी मैं देखती हूँ कि इतना ख्वाहिश होते हुए भी ये रिश्ता आज क्यों रुका हुआ है। सेवन ऑफ पेंटिकल्स यहाँ पर इस व्यक्ति के फिर से वो दूसरी उम्मीद को दिखाता है। सेवन ऑफ पेंटिकल्स यही बताता है कि इनका इंतजार बहुत है गाइस, ये व्यक्ति आपका इंतजार कर रहा है, ये व्यक्ति इस रिश्ते का भी इंतजार कर, कर रहा है, सिर्फ आपका नहीं, इस व्यक्ति को आपके साथ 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 इस रिश्ते की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि ये प्रोटेक्शन वाली एनर्जी होती है कि कोई है जो इस रिश्ते को जो है you know धूप से बचा रहा है, इस पौधे को धूप से बचा रहा है, आंधी तूफान से बचा रहा है, इस, इस पौधे को जो है ज़्यादा बारिश से ये व्यक्ति बचाना चाहता है, यानी कि किसी भी तरीके से ये पौधा यानी कि आप और इनका रिश्ता है ना। और एक व्यक्ति है जो अभी ये चाहत रख रहा है कि मैं कैसे भी करके है ना इस रिश्ते को जो है मुरझाने से मैं रोक लूँ, इस रिश्ते को ख़त्म होने से मैं रोक लूँ, इस पौधे को मैं कैसे भी करके प्रोटेक्ट कर लूँ। तो ये आपका एक माली, जिसे हम कहते हैं ना गार्डनर है ना, जो एक माली होता है वो गार्डन के हर पौधे की रक्षा करता है। और शायद कल तक अगर मैं देखूं तो शायद आप ही इस रिश्ते को प्रोटेक्ट कर रहे थे, बचाने की कोशिश कर रहे थे, और आपका पार्टनर कभी भी जो है अपना हाथ लेकर नहीं आ रहा था, इस रिश्ते के ऊपर छाव देने की कोशिश नहीं कर रहा था, पर आप आज इस जगह पर नहीं हो तो ये व्यक्ति खुद चाहता है, उम्मीद करता है कि ये रिश्ता किसी भी हालत में बच जाए, ये रिश्ता मुरझाए ना, इस रिश्ते को किसी भी तरीके से बचाना है। तो ये यहाँ पर भी देखो इनकी उम्मीद रिलेशनशिप को लेकर नजर आई है। तो आप देख रहे हो, एक तरफ आप हो, दूसरी तरफ आप दोनों का रिश्ता है। ये व्यक्ति भली भांति जानता है कि अगर आपको पाना है तो सबसे पहले इस रिश्ते को जो है ठीक करना होगा, इस रिश्ते को बचाना होगा। अगर रिश्ता ही नहीं रहा तो ना आप रहोगे ना आपका भाग्य इनके साथ रहेगा। आप इन इस वक्त के लिए बहुत लकी भी हो। हो सकता है कि कभी इसने आपसे कहा भी हो कि तुम तुम मेरे लिए लकी चार्म हो, ऐसे कुछ वर्ड्स अगर आपको इन्होंने कभी कहे हैं तो मुझे कमेंट करके दिखाना गाइस, क्योंकि ये लक का भी कार्ड होता है। एक ऐसा इंसान जो आ, <coughs> जो बदकिस्मत इंसान की ज़िंदगी में भी चला जाए ना तो उसकी किस्मत जो है सुधर जाती है, उसे ज़िंदगी में सक्सेस हासिल होती है। तो इसने अगर कभी आपसे ये बात कही है कि तुम्हें एक बार देख लेने से भी पहले, अगर मैं तुम्हें एक बार देखकर किसी काम को कर लूँ तो मेरा काम बन जाता है, तुम तुम्हारी आवाज़ अगर मैं सुन लूँ तो फिर मेरा दिन अच्छा रहता है, तुमसे मैंने बात जो की थी आज मेरा इस काम में सक्सेस हासिल हुआ है। तो इस तरीके से जो है ये व्यक्ति आपको अपने लिए बहुत बड़ा गुड लक और गुड चार्म भी ये व्यक्ति मानता है, जिसके जिसको एक बार देख भर लेने से भी इनकी बहुत सारी बिगड़ी हुई आ, काम जो है वो बन जाते हैं। तो देखो ऐसे ही ये व्यक्ति आपको नहीं चाह रहा है, इस व्यक्ति को आप में बहुत सारी चीज़ें नज़र आती है। एक अच्छा पार्टनर तो आप हो ही और एक अच्छे इंसान भी आप हो, जिसने हर जगह पर इनकी बहुत सारी मदद की है, बहुत सारा सेक्रीफाइस आपने इनके लिए किया है। दूसरा यहाँ पर जो नज़र आया है कि ये जब अकेला होता है तब ये क्या सोचता है, तो अकेला जब ये होता है तो ये इस प्यार के बारे में भी सोचता है। देखो यहाँ पर सारा एंगल है, यहाँ पर आप हो, आपका रिश्ता है और अब यहाँ पर प्यार भी आ गया। ये व्यक्ति बिल्कुल खुद भी दुखी है, ये व्यक्ति मायूस इसलिए है क्योंकि आ, आप जो इनके लिए एक इनकी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा हो, आप इनकी ज़िंदगी का एक बहुत बहुत अमूल्य एक वरदान हो और आपसे इन्हें ढेर सारा प्यार भी मिला है। देखो आठ कप कम नहीं होते, आपने इनको हर तरीके से प्यार किया है, आपने इन्हें एक बीवी का प्यार दिया, आपने इन्हें एक पति का भी प्यार दिया, आपने इन्हें एक दोस्त का प्यार दिया, आपने इन्हें इन्हें जो है अपने भाई बहनों के तरीके से भी इन्हें, मतलब एक फैमिली पैकेज जिसे हम कहते हैं ना, एक लाइफ पार्टनर में इंसान को हर रिश्ता दिख जाता है, है ना। और इसीलिए भगवान की बनाई हुई जोड़ी हम कहते हैं वाइफ हस्बैंड को। तो आपने भी जो है इनकी ज़िंदगी में प्यार की कभी कोई कमी नहीं रखी है। हर तरीके से जहाँ पर भी इन्हें प्यार की कमी महसूस होती थी आपने इनको पूरा फुलफिल कर दिया, आपने इनको प्यार देकर कंप्लीट कर दिया, आपने इनको भर दिया है प्यार ही प्यार से। तो ये व्यक्ति जो है आज इस रिश्ते को, आपको और आपके छोड़े हुए उस प्यार को भी बहुत ज़्यादा मिस करता है, बहुत ज़्यादा याद करता है और आपको जो है अपनी ज़िंदगी से जाते हुए देखना भी इस व्यक्ति के लिए दूभर हो रहा है। बहुत मायूसी इनके अंदर नज़र आती है, बहुत तकलीफ इनके अंदर मुझे नज़र आती है एट ऑफ कप्स के इस कार्ड से। ये व्यक्ति आपको रोकना चाहते थे गाइज, ये व्यक्ति आपको ये कहकर बुलाना भी चाहते थे कि जो मैं बोल रहा हूँ उसमें सच्चाई नहीं है, मैं तुम्हारे बिना रह नहीं पाऊँगा, मैं तुम्हारे बिना जी नहीं पाऊँगा, पर ये व्यक्ति आपको रोक नहीं पाया। ये ये व्यक्ति खामोश हो गया और आपको जो है अपनी ज़िंदगी से धीरे धीरे चले जाते हुए ये व्यक्ति देखता रह गया। ना इनकी जबान ने इनका साथ दिया, ना इनके हाथों ने जो है बढ़कर आपको रोका, ना इनके कदम आपकी तरफ बढ़ पाए। बस ये जो है टकटकी लगाकर आपको अपनी ज़िंदगी से जाते हुए, दूर जाते हुए देखते भर रह गए। और उसी बात का बहुत बुरा असर इनके जो है इमोशंस पर मुझे दिखता है। बहुत ही ज़्यादा ये इंसान डिप्रेस्ड है, बहुत ही ज़्यादा ये इंसान तकलीफ़ में नज़र आया है आपके चले जाने के बाद। इसके बारे में भी बहुत सोचता है कि काश मैं एक बार इसको रोक पाता, पर मैं ऐसा कर नहीं पाया, मुझसे ये हो नहीं पाया और मैंने अपने ही आंखों से अपनी किस्मत को दूर जाते हुए देखा है। तो इन सारी चीज़ों का ही तो एक you know गहरा एहसास यहाँ पर जो है टेम्परेंस इन्हें करवा रही है कि देखो ना तुमने क्या क्या किया, तुम चाहो तो उसे रोक सकते थे, तुम चाहो तो उसे अपना जीवन साथी बना सकते थे, तुम चाहो तो उसे अपने अपने भाग्य का देवता बना सकते थे, उसके साथ तुम्हारी प्रोग्रेस थी, उसके साथ तुम्हारा ग्रोथ हो जाता। तुमने एक अच्छे पार्टनर को और अच्छे प्यार करने वाले इंसान को जाते हुए देख लिया, पर उसे रोकने की कोशिश तुमने क्यों नहीं की। इसी बात, इन सारी चीज़ों का जो है एक बहुत ही गहरा अध्ययन कह लीजिए, स्टडी कह लीजिए, यहाँ पर टेम्परेंस इन्हें करवा रही है। अब बाकी बातें करते हैं उस कार्ड के बारे में जो ये अपनी गलतियों के बारे में सोच रहा है। फूल का जो कार्ड आया है ये इनकी वो तमाम आ, मन मनमानी कह लीजिए, मनमानी वाला जो एक इंसान का डिसीजन होता है, जो बिना सोचे समझे कोई लेता है, जो रिस्क में लेता है, जो दूसरों के बारे में सोच कर नहीं लेता, खुद की भी ज़िंदगी को ख़त्म करता है, साथ साथ अपने साथ जुड़े हुए लोगों की ज़िंदगी की उनकी भावनाओं को भी जो है कदर नहीं करता और जो है बिल्कुल बेहोशी में लिया गया कोई फैसला, इस फैसले के बारे में भी ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा सोचता है। अकेला जब होता है कि मैंने आ, क्यों ऐसा कदम उठाया, मैंने क्यों ऐसा किया, है ना। मतलब यहाँ पर जो चीज़ें हुई है ना ऊपर, ये है उनका एक्शन जो इन्होंने पास्ट में लिया था। आपसे आपको अलग आपको अलग करने का फैसला, आपको आपसे जो है देखो आप लोग कपल थे और आपको जो है बिल्कुल सिंगल कर कर ये व्यक्ति चला गया है, अभी आप सिंगल हो, इनका इंतज़ार कर रहे हो। तो कुछ लोगों के केसेस में यहाँ पर मैरिज भी नज़र आती है कि क्योंकि एम्प्रेस हमेशा एक मातृत्व का कार्ड होता है, आ, हो सकता है कि कुछ के आपके इनके साथ मैरिज के रिश्ते भी है या बच्चे के रिश्ते, बच्चे का कोई कॉम्बिनेशन या बच्चे का कोई रिलेशनशिप भी इनके साथ जुड़ा हुआ है, डिवोर्स आपका इनके साथ हो चुका है, ऐसा भी नज़र आता है। पर जो भी है, इनको हर हर किए गए अपने स्टेप का, एक्शन का जो है बहुत ही तकलीफ़ होता है जब भी ये याद करता है कि मैं कितना मतलबी था या मैं कितना स्वार्थी था, मैंने अपने स्वार्थ की वजह से, मैंने अपने घमंड की वजह से जो है मैंने उसके बारे में कभी नहीं सोचा और मैंने सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचा और मैंने जो किया वो बहुत ही बुरा डिसीजन था, बहुत ही गलत मैंने कर दिया है। तो फुल के इस एक्शन को जो इन्होंने किया है उनके बारे में भी इसे बहुत ज़्यादा रिग्रेट होता है। अब बात करते हैं उन कार्ड्स के बारे में जो यहाँ पर निकल कर आए हैं। यहाँ पर आया है मैजिशियन का कार्ड और मैजिशियन का कार्ड हमें यही बता रहा है कि ये व्यक्ति आपको मैनिफेस्ट कर रहा है, ये व्यक्ति आपको अट्रैक्ट करना चाहता है, ये व्यक्ति जो है चाहता है कि आप इनमें इंटरेस्ट लो, आप <clears throat> जो है ये व्यक्ति किसी भी तरीके से, किसी भी तरीके से, देखिए इस इस लाइन को मैं बार बार दोहरा रही हूँ कि इस व्यक्ति को किसी भी तरीके से आपको अट्रैक्ट करना है। समझ गए, ये नहीं चाहता कि आप इनसे दूर हो जाओ, ये नहीं चाहता कि आप इनको भूल जाओ, ये नहीं चाहता कि आप इनसे हमेशा के लिए दूरी बना लो, ये तो चाहता है कि आप इन पर इंटरेस्ट लेने लगो। आ, ये चाहता है कि आपके और इनकी दूरी ख़त्म हो जाए, ये चाहता है कि आपका और इनका रिश्ता जो है पहले की तरह, जैसे पहले शुरुआती दिनों में आप दोनों ना रिलेशनशिप में किस कितना एक दूसरे के लिए जो है कितना अट्रैक्ट होते थे, कितना एक दूसरे के साथ खुश होते थे, कितना जो है इंटरेस्ट एक दूसरे के साथ था आप दोनों का, वही ये सारी चीज़ें फिर से रिपीट करना चाहता है। कहीं ना कहीं ये व्यक्ति दुआ भी कर रहा है कि मेरा पार्टनर मुझे कभी भूले ना, यानी कि ये नहीं चाहता कि आप इन्हें भूले, ये नहीं चाहता कि you know आप जो है अपनी ज़िंदगी में या इनको भूल कर, इनको अलविदा कहकर, इनको टाटा गुड बाय कहकर आप फिर जो है दूसरे रिलेशनशिप में चले जाओ, नहीं चाहता ये। इन्हें किसी भी तरीके से आपको वापस हासिल करना है, वापस आपको ये पाना चाहता है, पर होगा कैसे, कैसे होगा? क्योंकि इनके पीछे तो इन्होंने एक इतिहास रच दिया है गलतियां कर करके, एक बहुत बुरा डिसीजन लेकर इन्होंने तो एक ऐसा छाप आपके मन में छोड़ दिया है कि क्या पता अब आपको इनके चेहरे से नफरत हो गई हो, क्या पता आप इन्हें देखना पसंद नहीं करते, रिश्ता तो दूर की बात है, क्या पता आपको इनकी अब आवाज़ से नफरत हो गई है। तो ये व्यक्ति बिल्कुल ये नहीं चाहता कि आप इन्हें भूल जाओ, ये व्यक्ति चाहता है कि आप इन्हें हर पल याद करते रहो, समझ गए। तभी जाकर ये व्यक्ति यहाँ पर दुआएं, प्रेयर्स और यहाँ पर ईश्वर से जो है मन्नतें कर रहा है कि, कि मेरा पार्टनर कभी मुझे भूले ना, मेरा पार्टनर पहले की तरह मेरी तरफ आकर्षित हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें भी ये व्यक्ति कर रहा है, चाहे वो प्रेयर्स हो, चाहे वो दुआएं हो, चाहे वो मैनिफेस्ट हो। मन के अंदर की बात मैं आपको बता रही हूँ, ये एक मैनिफेस्टेशन का प्रोसेस है जो ये व्यक्ति चाहे किसी भी तरीके से कर रहा है, है ना। इंसान हर तरीके से करता है, क्या पता सोते सोते आँख लग गई और आँख लगते ही इस व्यक्ति ने यही मांगा कि मेरा पार्टनर भी मुझे याद करे, मेरा पार्टनर भी मेरे बारे में सोचे, मेरा पार्टनर मुझे कॉल करे, मेरा पार्टनर मुझे मैसेज करे। ऐसी मैनिफेस्टेशन ये आंख बंद करते ही कर रहा है। तो कहीं ना कहीं आपको अपनी तरफ आकर्षित करने का जो एक प्रोसेस है, ये व्यक्ति चाहता है कि वो हो जाए। अब दूसरा यहाँ पर आया है जस्टिस का कार्ड। जस्टिस आप जानते हो एक अन्याय हो जाने वाली एनर्जी, यानी कि पहले अन्याय हो चुका, पहले जस्टिस मिल नहीं पाया आपको, ये व्यक्ति आपके साथ न्याय करके न्याय करके नहीं गया बल्कि अन्याय करके गया। आपने इतना प्यार भरा इसके जीवन में, आपने इतना प्यार दिया इस व्यक्ति को, पर इसने क्या किया, इसने आपको वो प्यार लौटाया नहीं, इसने आपको वो इज्जत लौटाई नहीं। आपने आपने जितना भी इस, इस, इस इंसान को कमिटमेंट दिया, इस व्यक्ति ने आपको कभी भी वो कमिटमेंट, वो सेक्रीफाइस आपके लिए इन्होंने नहीं किया, आपके लिए कोई बलिदान इस व्यक्ति ने नहीं किया है। तो ये जानता है, है ना, ये व्यक्ति जानता है कि आ, मैंने कौन से समय पर कैसा अन्याय किया है, है ना, मैंने रिश्ते में बैलेंसिंग नहीं की है। अगर आप दोनों ही उस वक्त मिलकर इस पौधे को प्रोटेक्ट करते, है ना, तो इस इस पौधे को जो है बचाया जा सकता था, यानी कि आपके इस रिश्ते को बचाया जा सकता था। पर यहाँ पर ये व्यक्ति आया ही नहीं, आप अकेले पड़ गए। आप कितना, एक इंसान भले कितना एफर्ट लगाए, कितनी कोशिशें करे, जब दूसरा पार्टनर बिल्कुल भी कोशिश नहीं कर रहा होता है, तो अब देखो ये व्यक्ति अब आया है, यहाँ पर देखो पिक्चर में अब आपका पर्सन अब आया है, बचाने के लिए आ रहा है। तो इसी वजह से balancing equal give and take जिसे हम कहते हैं, रिलेशनशिप की दोनों जो पहिए होते हैं, गाड़ी का जो दोनों पहिया होता है, एक पहिया तो बिल्कुल काम ही नहीं कर रहा था और एक पहिए के भरोसे वो गाड़ी कितनी दूर का सफ़र, कितने मील का सफ़र आखिर तय कर पाए, है ना, उसे तो कहीं ना कहीं जाकर रुकना ही है, स्टॉप होना ही है, तो स्टॉप हो गया, है ना। तो इसी वजह से दोनों हाथ से ताली यहाँ पर नहीं बजी है, एक हाथ ताली बजाता तो कब तक बजाता, है ना। यही प्रॉब्लम हुई है जिसकी वजह से देखो यहाँ पर पलड़ा भी अब बराबर है, है ना, कल तक नहीं था गाइज, ये पलड़ा बिल्कुल बराबर नहीं था, है ना, एक तरफ भारी हो गया था, दूसरी तरफ हमेशा हल्का ही था। इसे ही हम कहते हैं अन्याय का होना। तो अन्याय हुआ है, आपके पर्सन जानते हैं, और जस्टिस यहाँ पर आपके पर्सन खुद चाहते हैं, आपके रिलेशनशिप को इंसाफ देना चाहते हैं, आपको रिश्ते में इंसाफ देना चाहते हैं, आपको प्यार में इंसाफ देना चाहते हैं। शायद इसीलिए ये व्यक्ति आज इतना मजबूर है कि ये व्यक्ति आपको मांगने पर मजबूर हो रहा है, आपको ईश्वर से ये व्यक्ति मांगने पर आज मजबूर हो रहा है, समझ गए, क्योंकि जस्टिस को आना है और जस्टिस मेजर अरकाना है जो ये बताती है कि जस्टिस आपके पर्सन नहीं करेंगे, है ना। हम इंसान बहुत छोटे हैं, ईश्वर के सामने हमारी औकात कुछ नहीं है। हम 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 मान सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा हम अपनी गलतियों को एक्सेप्ट कर सकते हैं कि हमसे गलती हो गई, अब न्याय करे तो कैसे करे, पर करना जस्टिस तो ईश्वर को ही है ना। जिस जिस भी सुप्रीम पावर को आप मानते हो वही जो है जस्टिस लेकर आएंगे। जिस तरीके से आपके पर्सन को सुधारने का काम यहाँ पर ईश्वर कर रहे हैं, वैसे ही इस रिश्ते में न्याय लेकर आने का और बैलेंस रिश्ते को करने का काम भी ईश्वर ही करेंगे। तो बहुत जल्दी मैं देख रही हूँ कि ये व्यक्ति <clears throat> जो अभी सोच रहा है कि मैं इस इंसान को इतना याद करता हूँ, क्या वो भी मुझे उतना ही याद करता है? मैं इस इंसान को ख्यालों से निकाल नहीं पाता, क्या वो भी मुझे अपने ख्यालों से नहीं निकाल पाता? क्या मैं उसके बारे में जितना आ, मेरा जो है जी घबराता है, क्या उस व्यक्ति को भी मेरे बारे में सोचकर उसका भी जी उतना ही घबराता होगा? क्या वो वो भी मेरे लिए इतना ही आग, इतना ही फायर, इतना ही पैशन फील करती होगी जितना मैं करता हूँ? क्योंकि ये व्यक्ति जितना आपके बारे में सोचता है उतना ही ये व्यक्ति खुद के बारे में, खुद की गलतियों के बारे में भी सोचता है और कहीं ना कहीं ये व्यक्ति आपके साथ वो बिगनिंग भी चाहता है। एस ऑफ वैंड्स एक नई बिगनिंग की एनर्जी होती है, नई शुरुआत की एनर्जी होती है, जो ये व्यक्ति सोच रहा है, सोचता है कि मैं बिगनिंग कर लूँ, क्या क्या पता जो है मैं अगर बात स्टार्ट कर लूँ, मैं एक बार कन्वर्सेशन कर लूँ तो हमारा रिश्ता आगे बढ़ने लगे, क्या पता वो व्यक्ति मुझे एक मौका दे दे, मेरा पर्सन मुझे मेरी गलतियों को माफ़ करके सारी चीज़ें बीती बातों को भुलाकर वो व्यक्ति मुझे एक चांस दे दे, है ना। तो ये बिगनिंग के बारे में भी सोच रहा है, पर बिगनिंग ऐसे नहीं होगी क्योंकि टेम्परेंस यहाँ पर आया है, है ना। जस्टिस और टेम्परेंस दोनों को साथ में ही काम करना है। जिस दिन ये व्यक्ति आपके साथ बिगनिंग करेगा, है ना, उस दिन आपको न्याय भी मिल जाएगा, उस दिन आपको इंसाफ भी मिल जाएगा, आपका रिश्ता बिल्कुल इसी तराजू की तरह बराबर इक्वल बैलेंस्ड हो जाएगा। पर उसके लिए क्या करना होगा, इतने इतनी जल्दी से, इतनी आसानी से चीज़ें नहीं होंगी क्योंकि बहुत सारी गलतियाँ हुई हैं, है ना। बहुत सारा एक ऐसे इंसान को जिसने ईश्वर ने खुद इसे अपने इनके भाग्य के लिए आपको भेजा था, आपके भाग्य के साथ जो है इन्हें जोड़कर भेजा था भेजा था और आपके पर्सन ने क्या किया, आपको प्रोटेक्ट करने के बजाय, आपको अपना बनाने के बजाय इस इस व्यक्ति ने इस रिश्ते को ही ठुकरा दिया, आपको ही जाने को कह दिया, आपको ही छोड़ने को कह दिया, एक फरमान आपको दे दिया, है ना, कि तुम चले जाओ, तुम तुम्हारा और मेरा कभी होगा नहीं, तुम्हारा और मेरा कभी निभेगा नहीं, हम दोनों के बीच में कभी कुछ हो नहीं सकता। तो इस तरीके से इसने बहुत ही एक कड़क कह लीजिए या कड़ा एक फैसला इस व्यक्ति ने लिया जो ईश्वर के खिलाफ गया है। समझ रहे हो ना आप, जबकि आपने कितना कुछ इनके लिए कुर्बान किया है, सहा है। तो ऐसे ही इनको मुक्ति नहीं मिलेगी, बहुत सारे आग से, बहुत सारे दर्द से इस व्यक्ति को गुजरना पड़ेगा। जब तक ये इस व्यक्ति का हर एक सांस का हर एक कतरा, इसके खून का हर एक कतरा, है ना, जब तक ये ये पूरा का पूरा कम्प्लीटली आपका डिमांड नहीं कर, कर देता ना गाइस, तब तक ये व्यक्ति आपको पा नहीं सकेगा। समझ गए ना। ईश्वर इनकी वो परीक्षा ले रहा है, ईश्वर इनको वो सजा दे रहा है कि देखो, भुगतो, समझो कि तुमने किसे खोया है, तुमने किसे जाने पर मजबूर किया है, तुम तुमने जो है एक ऐसे पार्टनर को जो है ठुकरा दिया है जिसमें किसी जिसकी कमी कभी नहीं थी, जिस व्यक्ति ने तो अपने आप को भुलाकर तुम्हारे लिए इंतज़ार किया है, तुम्हारा साथ दिया है, जबकि ये व्यक्ति चाहे तो अपनी ज़िंदगी को कहाँ से कहाँ पहुँचा सकता है, ऐसी काबिलियत इस व्यक्ति में है, तुम तो उसके लायक ही नहीं हो। तो इस तरीके का एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है ईश्वर की कृपा से। और मैजिशियन यहाँ पर यही बता रहा है कि बिल्कुल <clears throat> होगा, होकर ही रहेगा। एंजल का साथ है यहाँ पर। एक तरफ एंजल इन्हें सुधार रही है। आपको आज इस कार्ड, दोनों ही कार्ड में आपको एंजल दिख जाएंगे। यहाँ पर आपको एंजल का मार्क दिख रहा है, तो यहाँ पर आपको एंजल के पर दिख रहे होंगे। ये दोनों ही एंजल का कार्ड हो रहा, कार्ड है। तो जहाँ पर एक तरफ आपके पर्सन ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं, सुधर रहे हैं, चेंजेस, परिवर्तन आ रहा है इस व्यक्ति के अंदर, तो वहीं पर दूसरा एंजल जो है इस, इस व्यक्ति को आपकी तरफ लाने के लिए, इस व्यक्ति को आपकी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए और आपको इनकी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए बहुत बड़ा काम कर रही है। यानी कि ये होता है अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ जो बहुत जल्दी इस व्यक्ति की तरफ से आपकी तरफ आने वाला है। आपके साथ ये बिल्कुल माइंड टू माइंड जुड़ा हुआ है गाइज, ये भी मैं आपको बात बता दूं, है ना। ये मैजिशियन का मतलब ही होता है जब हम किसी के साथ ना बहुत दिनों से मिले नहीं, बहुत दिनों से आवाज़ नहीं सुनी, फिर भी उन, उनको जो है हमारे पल अपने आसपास महसूस करेंगे। सपने में आएगा ये व्यक्ति, आप इनके सपने में आओगे, टेलीपैथिकली कनेक्ट होगे, आप दोनों को ऐसा लगेगा कि अभी ये आपके कान के पास आकर कुछ बोल कर गया है, अभी आपने इनकी आवाज़ सुनी है या इन्होंने आपकी आवाज़ सुनी है या इन्होंने आपके जैसा किसी को देखा है या आपको ही देखा है। तो इस तरीके का एक भ्रम जो है एंजल पैदा कर देती है, जिसे हम कहते हैं टेलीपैथिकली कनेक्टेड एक दूसरे के साथ होना। और वही कनेक्शन आप दोनों के बीच में यहाँ पर बना हुआ है। यानी कि आप लोग फिजिकली अभी आप लोग का, आप दोनों का रिश्ता टूटा हुआ है, आप दोनों अलग हो, पर मेंटली, इमोशनली और अंतरात्मा से आप दोनों को ईश्वर ने, एंजल ने कनेक्ट करके रखा हुआ है। आप लोग वहाँ से अभी तक डिस्कनेक्ट नहीं हुए हो। और इसका सिंपल सा यही मतलब है कि अगर अभी तक आप लोग एक दूसरे से अलग नहीं हो, इसका मतलब है कि आप दोनों के बीच में अभी भी कुछ चीज़ें हैं जो अब फिर से कंप्लीट होने के प्रोसेस में है, आगे शुरुआत होने के प्रोसेस में है, समझ गए। तो ये वो चीज़ें हैं, ये वो भावनाएं हैं जो आपके व्यक्ति याद कर रहे हैं, सोच रहे हैं। अकेले में जब ये होता है तो आपके पास वापस आने के बारे में भी बहुत ज़्यादा सोच रहा है। कहीं ना कहीं बहुत दूरी वाला रिश्ता भी है क्या गाइस? ऐसा लग रहा है कि आप लोग इतना इतना ज़्यादा दूर हो गए हो एक दूसरे से, और ये व्यक्ति उस दूरी को घटाएगा, डेफिनेटली घटाएगा। वापस आने के बारे में भी ये व्यक्ति बहुत इच्छाएं जाहिर कर रहा है। ये व्यक्ति थोड़ा सा, क्योंकि ये ना प्रॉब्लम वाली भी एनर्जी होती है ना कि बहुत सारे प्रॉब्लम में जब कोई घिरता है तो वो व्यक्ति भाग जाता है, समस्याओं को सुलझाने के बजाय समस्या से भाग जाता है। तो यही भागना इस रिश्ते में भी हुआ है, आपके पर्सन भी भागे हैं, समझ गए। मैं ये नहीं कहूँगी कि दूर चले गए हैं, इस व्यक्ति से निपटारा नहीं हो पाया, इस व्यक्ति से सॉल्व नहीं हो पाया, तो इसने एक बहुत ही आसान सिंपल सा रास्ता अपना लिया कि भाग जाता हूँ, दूर हो जाता हूँ, डिस्कनेक्ट हो जाता हूँ, इनकी नज़रों से ओझल हो जाता हूँ, फिर समस्याएं समाधान हो जाएगी। पर ऐसे समस्याएं कैसे समाधान होगी जब यहाँ पर आप इनके फोरहेड पर, कहते हैं ना कि किस्मत पर, माथे पर, किस्मत की लकीरों पर जब आप लिखे हुए हो तो इंसान भागकर जाए तो जाए कहाँ, दुनिया छोटी पड़ जाएगी गाइस, समझ रहे हो ना। तो चलिए अब देखते हैं कुछ मैसेजेस इनकी तरफ से निकाल कर।
वाह वाह वाह, देखो गाइस, आज तो ये बिल्कुल प्रपोजिंग वाला जो है मैसेज आपको भेजा है। आ, मैं देख रही हूँ कि जैसे आपके पर्सन इस ट्रांसफॉर्मेशन से निकलेंगे, वैसे ही जो न्याय आपको मिल रहा है ना यहाँ पर, जस्टिस जो ईश्वर भेज रहे हैं, उसमें क्या है, इस व्यक्ति के द्वारा आपको प्रपोज मिलना, प्रपोजल मिलने वाला है। ये व्यक्ति देखो आ, बिल्कुल छुपकर आपको या तो ये फ्लावर आपको देने वाला है, या फिर आपको ये व्यक्ति रिलेशनशिप में वापस आने के लिए, रीयूनियन के लिए ये व्यक्ति कुछ कहने वाला है, या फिर ये प्रपोजिंग मैरिज को लेकर हो सकती है, ये प्रपोजिंग किसी भी चीज़ को लेकर हो सकती है। यानी कि आकर आपको अपना बनाने की ख्वाहिशें रखना, आपके सामने किसी चीज़ को लेकर इजहार करना, तो इजहार करने की के लिए ये व्यक्ति डेफिनेटली, मैंने अभी आपसे कुछ देर पहले कहा भी था कि ये व्यक्ति वापस आ रहा है लौट कर, है ना। तो इसके आने का मकसद क्या है, मैंने आपसे कहा भी था कि आप ये चाहता है कि आप इनमें इंटरेस्ट लो, आप इन्हें भूलो ना, आपको ये अट्रैक्ट भी करना चाहता है अपनी तरफ। तो इसके पीछे का रीज़न, कारण है आपको फिर से प्रपोज करना, समझ गए, रिश्ते में आने के लिए प्रपोज करना। तो प्रपोजिंग बहुत जल्द होने वाली है गाइज, तैयार हो जाओ। देखो, ये भी मैंने आपसे अभी थोड़ी देर पहले ही कहा था कि ये व्यक्ति हो सकता है कि दूसरे मौके के लिए, दूसरे चांस के लिए ये व्यक्ति आपको प्रपोज करे, आपको कहे। तो इस रिश्ते में सेकंड चांस, दूसरा मौका आपको भी इन्हें देना है और इन्हें भी आपको देना है, ठीक है। गलती चाहे आपकी तरफ से हुई है, गलती चाहे इस बंदे की तरफ से हुई है, ईश्वर चाहते हैं कि एक मौका आप दोनों को दिया जाना चाहिए ताकि आप दोनों अपनी अपनी गलतियों को, अपने मिस्टेक्स को सुधार सको, अपनी गलतियों को पहचान सको, सच्चे प्यार को पहचान सको, सच्चे रिश्ते को पहचान सको। तो अगर आप के पर्सन यहाँ पर आपको प्रपोज करते हैं और आपसे ये कहते हैं कि क्या मुझे फिर से रिश्ता मिल सकता है, क्या मैं तुमसे फिर से रिश्ते में आ सकता हूँ, क्या मैं पैचअप तुम्हारे साथ कर सकता हूँ, क्या तुम मुझे दूसरा मौका दे सकते हो, तो मुझे लगता है कि आपको इन्हें वो सेकंड चांस देना चाहिए, बिना सोचे समझे देना चाहिए, क्योंकि ये व्यक्ति ऐसे नहीं आ रहा गाइज, ये व्यक्ति किसी बदलाव के साथ आपकी ज़िंदगी में आ रहा है, है ना। तो जो इंसान गलतियाँ मानता है, जो इंसान अपनी गलतियों को सुधार कर आता है, तो ऐसे इंसान को हमें डेफिनेटली सेकंड चांस देना भी चाहिए। ये ईश्वर की मर्ज़ी है और ये आपको बहुत जल्द प्रपोज भी करने वाला है। चलिए देखते हैं यूनिवर्स की तरफ से क्या है।
लेटिंग गो, अभी यहाँ पर लेट गो कर देना है। देखो ये व्यक्ति आपको बहुत मैनिफेस्ट कर रहा है गाइस, मैंने आपसे कह दिया है एंजल यहाँ पर, यहाँ पर काम कर रही है, they are working, angels are working. और मैनिफेस्टेशन का सबसे बड़ा जो डिमांड होता है, सबसे बड़ी जो शर्त होती है वो है लेट गो करना। समझ गए? आप इसे मैनिफेस्ट कर रहे हो तो मैनिफेस्ट करके भूल जाओ कि कभी कुछ कोई था आपकी ज़िंदगी में, भूल जाओ, मांग कर भूल जाओ। और यही आपको करना है क्योंकि ये आपको अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहा है और आपको क्या करना है, इसे भूलने की कोशिश करनी है। जितना आप इनसे दूरी बनाओगे, जितना डिस्टेंस क्रिएट करोगे, उतना ही ये व्यक्ति आपके लिए पागल होगा, उतना ही इसको आपकी यादें परेशान करेगी, उतना ही इस व्यक्ति के लिए मुश्किल हो जाएगा आपको भूलना। तो ये यहाँ से मैनिफेस्ट कर रहा है, आप उधर से इसे लेट गो करो, ठीक है, भूलने की कोशिश करो। ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन है गाइज, ये आपको एक ईश्वर ने आइडिया दिया है कि आपको क्या करना है। अनुभव भी हो रहा है, एक्सपीरियंसिंग नंबर थ्री और नंबर एट आज आपके रीडिंग में इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो बहुत सारी चीज़ें इसलिए भी बदली है इस रिश्ते में, ये व्यक्ति इसलिए भी बदल रहा है क्योंकि इसे अनुभव हुआ है, है ना। आपका जो प्यार, आप जैसा इंसान, आप जैसा टैलेंटेड, खूबसूरत, है ना, ऐसे इंसान को खो देने का एक अनुभव, आपके प्यार से दूर होने का अनुभव, आपके साथ होते हुए तमाम गलतियां करने का अनुभव, है ना, आपके साथ अन्याय करने का अनुभव, बहुत सारी चीज़ों का लेसन लर्न किया है आपके इस पोर्शन ने। बहुत सारी चीज़ों का पछतावा हुआ है इस व्यक्ति को, इसमें कोई तो कुछ भी डाउट नहीं है गाइस। अनुभव इसे ही तो कर कहते हैं जो ईश्वर करवाते हैं। कुछ को <clears throat> रिश्ते में होते हुए अनुभव नहीं होता है ना, टेकन फॉर ग्रांटेड कहते हैं ना कि जो चीज़ हमारे पास है तो फिर उसकी कोई कीमत नहीं होती। आप भी वही उन्हीं लोगों में से हो इस व्यक्ति के जीवन में कि जब तक आप इनके साथ थे इसे आपकी जो है कभी ना प्यार समझ में आई, ना कभी इसको आपका रिश्ता समझ में आया, ना सेक्रीफाइस समझ में आया, है ना। इस व्यक्ति ने आपको एक जो है आ, मिट्टी की तरह या पत्थर की तरह, है ना, मामूली कंकड़ पत्थर की तरह इस व्यक्ति ने जो है आपको हमेशा ऐसा ऑप्शन बनाया, अनुभव करवाया आपको। पर देखो आज ये किस्मत का खेल है कि जब आप इनसे, जैसे ही आप इनसे दूर हो गए, इस व्यक्ति को आपकी इच्छा होने लगी, इस व्यक्ति को आपकी चाहत होने लगी, ये व्यक्ति आपको पाना चाह रहा है, है ना। तो यही यही से ही हम कहते हैं ना ईश्वर का ट्रांसफॉर्मेशन, इसे ही हम कहते हैं ईश्वर का <clears throat> न्याय। चलिए मैसेज और देख लेते हैं कुछ निकाल कर।
I have told my friends about you. तो ये वो व्यक्ति है जिसने शायद अपने कुछ चुने हुए दोस्तों को, गिने चुने दोस्तों को या बहुत सारे दोस्तों को आपके और इनके रिलेशनशिप के बारे में बताया है और शायद ये उन, इन्होंने उनसे ये भी कहा है कि ये बहुत जल्द अब आपको प्रपोज करना चाहते हैं। ये इन्होंने अपने मन की बात अपने दोस्तों से बताई है कि आपसे, आपसे ब्रेकअप होकर या आपसे सेपरेट होकर इस व्यक्ति को आपकी कमी बहुत महसूस हुई है, इन्हें पता चला है, सारी चीज़ें इन्होंने अपने दोस्तों से बताई है। ये इन्होंने ये भी कहा है कि मैं चाहता हूँ उसके साथ दूसरा, दूसरी, दूसरे सेकंड चांस की जो है अपॉर्चुनिटी मैं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि वो मुझे माफ़ करे। हो सकता है कि इन्होंने अपने दोस्तों को कहा भी हो कि अप्रोच कर दो, एक बार तुम बात करके देख लो या एक बार तुम कोशिश करके देख लो, किसी भी तरीके से मुझे एक दूसरा मौका चाहिए। तो दोस्तों की भी मदद ली है या दोस्तों से भी अपने मन की जो ये फीलिंग है, जो ये यहाँ पर बता रहा है, उसे शेयर किया है इस व्यक्ति ने। डेफिनेटली यही सारी चीज़ें। I still have your pictures on my phone. तो ये वो व्यक्ति है जिसने डिलीट का बटन अभी तक दबाया नहीं है। जी हाँ, आप दोनों का साथ में पिक्चर अगर आप दोनों ने लिया है या फिर कभी आप दोनों ने सोशल साइट साइट्स पर चैट के वक्त एक दूसरे की पिक्चर शेयर की है, आपने उनसे मांगा या उन्होंने आपसे मांगा, आ, कोई छोटी सी वीडियो क्लिप अगर आपने भेजी है आ, जब आप दोनों डिस्टेंस में थे, आप दोनों एक दूसरे के साथ नहीं थे, आ, तो पिक्चर्स का जो यहाँ पर आदान प्रदान हुआ है ना, शेयरिंग हुई है ना, इस व्यक्ति ने उस पिक्चर पर अभी तक डिलीट का बटन लगाया नहीं है। मतलब वो वो फोटोज़, वो फोटोग्राफ्स अभी भी आपके पर्सन के फ़ोन पर पड़ी हुई है। अगर आपके पर्सन फ़ोन इस्तेमाल करते हैं तो उनके फ़ोन पर आपकी फ़ोटो मिल जाएगी। जब ये व्यक्ति वापस आएगा तब आपको एक बार उनका फ़ोन चेक कर लेना है, आपको दिख जाएगा आपकी पिक्चर, क्योंकि ये शायद उन्हीं पिक्चरों के सहारे है, ये उन्हीं पिक्चरों को देखता बहुत ज़्यादा है। ये व्यक्ति आपको कैसे भूल सकता है, ये व्यक्ति आपसे कैसे दूर हो सकता है? जो व्यक्ति एक फ़ोटो डिलीट नहीं कर पा रहा, जो व्यक्ति एक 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 छोटी सी पिक्चर को अपने मेमोरी से हटा नहीं पा रहा, आप सोचो इंसान अपने दिमाग की मेमोरी से आपको कैसे हटाएगा, है ना? नहीं हो पाएगा गाइज। तो ये व्यक्ति टोटली इनका माइंड आपसे घिरा हुआ है, साथ ही साथ इनका फ़ोन है वो भी जो है आपके ही पिक्चर से भरे हुए नजर आते हैं मुझे। एनर्जी से देख लेते हैं इनकी एनर्जीज कैसी है। <clears throat> वाह, नंबर वन की एनर्जी, सन का कार्ड, हैप्पीनेस का कार्ड है ना, खुशियाँ, मतलब इस कार्ड के कार्ड का बस एक ही मतलब होता है <clears throat> कि इंसान की ज़िंदगी में खुशियाँ भर भर कर आ रही है। उन खुशियों का जिसका इंतज़ार आपके पर्सन या आप बहुत समय से कर रहे हो, वो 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 सन ये लेकर आ रहा है। और इस बार का जो सन है ये क्या लेकर आ रहा है, ये आपके चेहरे पर खुशियाँ लेकर आ रहा है। जानते हो क्यों? क्योंकि ये व्यक्ति आपको आकर प्रपोज कर रहा है। ये व्यक्ति आपको आपके सामने ना झुक कर, है ना, हेड डाउन करके, नज़रें झुकाकर ये व्यक्ति आपसे दूसरे मौके का जो है इच्छा कर रहा है, आपसे बोल रहा है कि मुझे एक दूसरा मौका इस रिश्ते के लिए चाहिए क्योंकि मैं तुम्हें वापस पाना चाहता हूँ। मैंने बहुत सारी चीज़ों का अनुभव कर लिया है तुमसे दूर होकर और मुझे एक चांस चाहिए। तो दो ऑफर्स आपकी तरफ आ रहे हैं और I know, I bet you, मैं गारंटी करूँ कि जब ये व्यक्ति ये दो चीज़ें लेकर आपके पास आएगा तब आपके चेहरे पर यही सन वाली मुस्कुराहट होगी, आपके चेहरे पर यही खुशियाँ होगी। आपको लगेगा कि आपको ज़िंदगी में सब कुछ अब मिल गया है। आप शायद इसी खुशियों के लिए तरस रहे थे, आप इसी खुशियों का रास्ता आप जो है देख रहे थे कई कई दिनों से या कई समय से, है ना, क्योंकि आप इनके बिना बहुत उदास हो। तो ये खुशियाँ ज़रूर आ रही हैं गाइस, इसी व्यक्ति के द्वारा आ रही है। ये व्यक्ति लेकर आ रहा है रिश्ते का ऑफर, ये व्यक्ति लेकर आ रहा है जस्टिस, ये व्यक्ति लेकर आ रहा है रीयूनियन, क्योंकि इन्होंने आपके बिना अपनी ज़िंदगी के उन उदास पलों को जी लिया है जो ये व्यक्ति तब नहीं समझ पाया जब आप इनके साथ हमेशा खड़े थे, जब आप इनके साथ हमेशा इनको कमिटमेंट देने के लिए तैयार थे। उस वक्त ये व्यक्ति आपको वो खुशियाँ नहीं दे पाया, पर वक्त अब आ रहा है, समय अब आ, आ गया है already. So sun is coming in your way, इस व्यक्ति के द्वारा आ रहा है, ये भी आप समझिए, समझ गए? तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको समझ में आई है, आई होप आपको पसंद आई है। पसंद आई है गाइज तो प्लीज़ वीडियो पर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक आपको रखना अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइज।